नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहती है। तो आज है twenty of May twenty twenty one and आज के दिन हम happiest minds की बात करने जा रहे हैं। अब जानते हैं अब एफ वाई ट्वेंटी टू शुरू हो चुका है एंड यहाँ पर मैनेजमेंट की तरफ से जो गोल्स थे वो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किए थे, तो उसको लेकर ही दो बड़ी खबरें आई हैं, दो बड़ी डील सामने आई हैं पिछले दो दिन के अंदर। तो कल एक डील की हमने बात की थी, ओवरव्यू लिया था कोका कोला का, आज एक और ऐसी डील की बात सामने आ गई और देखेंगे कि किस सेगमेंट पर असर पड़ेगा। Happiest minds आप जाते हैं अलग अलग सेगमेंट में बिजनेस करती है, रेवेन्यू लाती है अलग अलग कंपनी से, तो यहाँ पर किस पर्टिकुलर सेगमेंट में असर पड़ेगा, कितना बड़ा रेवेन्यू शेयर उस सेगमेंट से आता है, तो ये सब देखेंगे। एंड फिर देखेंगे लेवल्स क्या इंपॉर्टेंट हो गए। अभी अच्छी खासी करेक्शन हो चुकी है, तो क्या पहले की तरह स्टॉक थोड़ा साइडवेज चल के ऊपर भागेगा, एंड अगर भागेगा तो वहाँ पर स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए एंड टारगेट्स क्या होंगे, तो ये सब डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ एंड एनालिसिस मिलता रहे। Happiest minds आप देखिए 750 के आसपास है, काफ़ी दिनों से साइडवेज है। जब स्टॉक में एक तेजी आ गई थी रिजल्ट से पहले और वहाँ पर रिजल्ट के दिन सेल ऑफ हो गया था और रिजल्ट के अगले दिन भी यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉक लगभग 860 से एक अच्छी खासी करेक्शन दे चुका है, जहाँ पर अब साइडवेज चल रहा है। मार्केट भी आप जानते हैं आज वैसे टम्बल हुआ है 15,000 से, तो फिलहाल मार्केट भी आप देख सकते हैं एक तरीके से साइडवेज है, चॉपी है एंड स्टॉक में भी हमें कुछ मूवमेंट नहीं दिखा है, पर लॉन्ग टर्म में तो आप जानते हैं स्टॉक में ज़बरदस्त रैली हो चुकी है एंड अब रिजल्ट्स ने वो जस्टिफाई भी कर दिया। यानी पहले आप देख रहे थे रैली हो रही थी पर वहाँ पर सब कुछ स्पेकुलेशन थी कि रिजल्ट कैसे आएंगे, अब आ चुके हैं तो अब नेक्स्ट फेज शुरू हो गया है स्टॉक का। तो चलिए पहले न्यूज़ देखते हैं क्या न्यूज़ आ रही है happiest minds को लेकर। तो आप देख सकते हैं कि हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजीज ने थर्सडे यानी आज के दिन बताया कि वो एक डील साइन कर रहे हैं मैनेजमेंट सर्विस प्रोवाइडर एग्रीमेंट, और यहाँ पर information security company cyberark के साथ ये हमें डील होती दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर end to end next generation privilege access management services customers को प्रोवाइड करने के लिए अक्रॉस ऑल ज्योग्राफीज। तो यहाँ पर साइबर आर्क की बात करें अगर हम, तो ये कंपनी क्या करती है, सिक्योरिटी कंपनी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस बात पर हमें ध्यान देना है, आगे काम आएगा हमारे कि एक्चुअली happiest minds कितना बड़ा रेवेन्यू शेयर इस सेक्टर से आता है। तो security side, information security, data security side की कंपनी है साइबर आर्क। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंपनी यूएस की है, तो यहाँ पर आप यूएस के स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड करता देख सकते हैं कंपनी को, जहाँ पर मैक्सिमम टाइम फ्रेम देखें तो ये कंपनी भी मल्टी बैगर साबित हुई है। यानी आप देख सकते हैं कि कोई छोटी मोटी कंपनी ने एक अच्छी खासी मल्टी बैगर कंपनी के साथ हैप्पीएस्ट माइंड ने अभी डील किया है, जहाँ पर 471 करोड़ 4.7 बिलियन डॉलर्स के आसपास कंपनी की मार्केट कैप है। तो आप जानते हैं इंडिया में रुपीज़ में होता है तो वहाँ पर डॉलर्स में होता है, जिससे आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी मार्केट कैप है कंपनी की। तो happiest minds ने आज नोटिफिकेशन दिया है बीएसई की साइट पर, और वहां पर हम देखें कि एक्चुअली क्या बोला गया। तो देख सकते हैं आप, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि साइबर आर्क के साथ कंपनी ने एमएसपी एग्रीमेंट किया है। तो वहां पर इस पार्टनरशिप से हैप्पीएस्ट माइंड क्या एम कर रहा है, तो यहाँ पर सिक्योरिटीज कंपनी है तो आप जानते हैं सिक्योरिटी कंपनी काफ़ी डेटा को ब्रीच होने से बचाती है। तो वहाँ पर क्रेडेंशियल मैनेजमेंट, यानी आप जानते हैं आप आईडीज़ पर जाते हैं, किसी भी वेबसाइट पर जाते हैं, आपके पासवर्ड्स होते हैं अलग अलग, आपकी इन्फॉर्मेशन रहती है, तो उनको मैनेज करना होता है ताकि कम से कम डेटा ब्रीच हो। तो उस चीज़ को कंपनी एक एनहेंस करने के लिए यहाँ पर डील कर रही है साइबर आर्क के साथ, सर्विस प्रोवाइड कर रही है कंपनी। और यहाँ पर जब से लॉकडाउन हुआ है तो आप जानते हैं वर्क फ्रॉम होम एक न्यू नॉर्मल बन गया है और ऐसे में ज़्यादा डेटा यूज़ हो रहा है तो डेटा ब्रीचेस की ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ऐसे में आप देख सकते हो कोई ऐसे बिजनेस में नहीं जा रही कंपनी जहाँ पर तेज़ी नहीं है, बल्कि ऐसे में जा रही है जहाँ पर अब डिमांड बढ़ रही है। तो ये बात भी नोट करने वाली है। साथ में साइबर सिक्योरिटी को रिलेटेड प्रॉब्लम्स काफ़ी इंक्रीज हो रहे हैं जैसे जैसे वर्क फ्रॉम होम का कल्चर बढ़ रहा है, जहाँ पर यूसेज, डाटा यूसेज ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये कंपनी का एम बताया जा रहा है, इसको मद्देनजर देखते हुए कंपनी ने फिलहाल ये डील की है साइबर आर्क के साथ। और यहाँ पर कल कंपनी ने कोका कोला के साथ भी बताया था एक बड़ी डील। तो आप जानते हैं कोका कोला एक बहुत ही बड़ी कंपनी है यहाँ पर, एंड इतनी बड़ी कंपनी के साथ happiest minds की डील होना एक और पॉजिटिव बात हो जाती है। तो आप देख सकते हैं कि कंपनी ने एक digital transformation project Coca Cola के साथ करने में सक्सेसफुल रही है, वहाँ पर साइन किया है। तो आप जानते हैं कोका कोला बॉटलिंग कंपनी जब इतने बड़े लेवल पर किसी तरीके की एक बिजनेस होता है तो वहाँ पर मैनेजमेंट ज़रूरी होती है, ऑटोमेटेड मैनेजमेंट ज़रूरी होती है, क्योंकि आप जानते हैं ताकि वर्क फोर्स कम लगे एंड ऑटोमेशन से चीज़ें ज़्यादा चल सकें। तो ऐसे में IT companies, technology companies, software companies इस फील्ड में काम आती हैं। तो यहाँ पर ऑर्डर मैनेजमेंट के लिए happiest minds and Coca Cola की भी डील होती दिखी है। तो यहाँ पर फिलहाल इस कंपनी ने happiest minds के साथ डील की है, जहाँ पर एक मास्टर ऑटोमेटेड सिस्टम, एक सर्विस एजेंट बनेगा जिसको डब करके अभी एएसए बताया जा रहा है, और इसमें काफ़ी बॉट्स इंक्लूड होंगे। तो ऑटोमेशन आप जानते हैं बॉट्स एंड एल्गोरिथम से चलता है, कॉन्टिन्यूस डिलीवरी चलती रहेगी। तो इसको मद्देनजर रखते हुए डील करी गई। तो हम देख सकते हैं पिछले दो दिन में बहुत बड़ी डील्स आती दिखी है हमें happiest minds की तरफ से। और यहाँ पर मैनेजमेंट की तरफ से बोला भी गया था एक्सपेंशन पर उनका काफ़ी ज़्यादा ध्यान रहेगा और उसी की साइड हमें एक तेज़ी देखने को मिल रही है। तो अगर लेटेस्ट डेटा देखें happiest minds के अलग अलग बिजनेस का, तो आप देख सकते हैं edutech, hitech, B F S I, travel, retail, अलग अलग सेगमेंट है। यहाँ पर हम जिस सेगमेंट की बात करेंगे वो है डिजिटल सर्विस ऑफरिंग्स में। तो हमने पहली कंपनी बात की साइबर एक्ट, तो देखिए सिक्योरिटी सॉल्यूशंस। तो यहाँ पर कंपनी कैसा बिजनेस करती है, तो आप देखिए एफ वाई ट्वेंटी वन में हमें eight point seven percent business company का सिक्योरिटी सॉल्यूशन साइड से दिखाई दे रहा है। वहाँ पर nine point one, eight point seven, seven point four लगभग इसी रेंज में कंपनी का बिजनेस शेयर आप देख सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी वन में। एफ वाई ट्वेंटी तक ये नंबर फोर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट था एंड एफ वाई नाइनटीन तक टेन पॉइंट टू। तो यहाँ पर आप देखिए नंबर चेंज होते रहते हैं, जहाँ पर कंपनी के बिजनेस सेगमेंट्स में एक उछाल और गिरावट आती रहती है, कौन सा सेगमेंट ज़्यादा शेयर लेता है। पर फिलहाल हमें ये नंबर 8.7 दिखाई दे रहा है एफ वाई ट्वेंटी वन के लिए, यानी बाकी बिजनेस में कंपनी ने एक तरीके की एक्सपेंशन की है। जहाँ पर आप एनालिटिक्स की बात करें, एआई की बात करें, तो हम बात भी करते हैं कि एआई आगे के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जिस पर ध्यान देना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखें 9.1% से बढ़ाकर 11.6 एंड अब 13.3।
तो ये चेंजेस हमें आते दिखते हैं कंपनी के बिजनेस में, जैसे क्वार्टर्स का समय आगे बीतता है तो वहाँ पर ये चेंजेस हमें आते दिखते हैं, जहाँ पर कंपनी को ज़्यादा बिजनेस दिख रहा हो कंपनी वहाँ पर आगे बढ़ती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आप देख सकते हैं लोकेशन ऑफ एक्सटर्नल कस्टमर, तो यूएस से कंपनी का ज़्यादा बिजनेस आता है। ये डील्स में हमें यूएस में दिखाई दे रही है, जहाँ पर 73.5, 75.5 एंड हाल ही में 73.4% कंपनी का लोकेशन यूएस में है। कस्टमर्स की बात करें, इंडिया में 11.8% है, यूरोप में 10.4% and rest of the world में 4.4%। तो यूएस में कंपनी का मेजर बिजनेस आता है। IT sector की ज़्यादातर कंपनी का यूएस से ज़्यादा बिजनेस आता है और वहीं से हमें दिख रहा है कि इस साइड ही हमें डील्स होती दिखाई दे रही हैं, तो इन नंबर और इम्पैक्ट हो सकता है फिलहाल एफ I twenty two में। हालांकि अभी शुरू ही हुआ है तो अभी काफ़ी लंबा रास्ता है। और कंपनी के कस्टमर्स की बात करें मिलियन डॉलर्स में, तो टेन मिलियन डॉलर से ऊपर वन कस्टमर है। मैक्सिमम आप देखिए one million to three million dollar, sixteen customers हैं कंपनी के पास और टोटल ये नंबर आप देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स कस्टमर्स, जो एफ I eighteen में सिक्सटीन थे। तो यहाँ पर कंपनी के कस्टमर्स भी लगातार बढ़ रहे हैं, सिक्सटीन, एफ I nineteen में twenty one, F I twenty में twenty five and F I twenty one में ट्वेंटी सिक्स दिखाई दे रहे हैं। और ओवरऑल अगर हम सिक्योरिटी के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट को भी जोड़ दें और रेवेन्यू लैक्स में देखें तो आप देखिए एफ I eighteen में nine eight six two lakhs and ninety eight crore आया था, जो ट्वेंटी परसेंट था। फिर एफ I nineteen में वन ट्वेंटी नाइन करोड़ आया, एफ I twenty में one fifty three crore and F I twenty one में वन सिक्सटी फोर करोड़। यहाँ पर हमें एक ट्रेंड दिखाई दे रहा है कि इस सेक्टर में भी कंपनी के इंक्रीज देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू में 98 करोड़ से बढ़कर अब 164 करोड़, तो लगभग डबल होने जा रहा है। तो इसलिए इस सेक्टर में भी कंपनी एक्सपेंशन करती दिखाई दे रही है। और साथ में प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी यहाँ पर हमें 210 करोड़ से 396 करोड़ होता दिखाई दिया है। तो ये कुछ नंबर्स थे जिनको आपको ध्यान रखना है जो अभी एफ I twenty में ऐसे दिखाई दे रहे हैं। एंड यहाँ पर हमें आगे आने वाले समय में और चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, जैसे कंपनी बड़ी डील्स करती है। तो चलिए अब चार्ट्स की बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होंगे। तो आप देख सकते हैं Happiest Minds में एक तरीके का ट्रेंड चल रहा था जहाँ पर तेजी आती है, फिर कुछ वीक से वीकली चार्ट है कंसोलिडेशन करता है, फिर तेजी आती है and consolidation, volatility contraction, again तेजी। पर फिलहाल क्या चेंज हुआ है आप देख सकते हैं, एक बड़ी रेड कैंडल दिखाई दी है हमें गिरावट में, यहाँ पर स्टॉक में लगभग 860 से लेकर 719 तक की गिरावट हो गई थी। फिलहाल इस वीक में स्टॉक एक तरह के इनसाइड कैंडल बना रहा है, यानी एक बहुत बड़ी रेंज की कैंडल बन गई है। तो ऐसे में ज़्यादातर ये होता है कि स्टॉक में अगर कुछ न्यूज़ को लेकर तेज़ी नहीं आई तो वहाँ पर स्टॉक साइडवेज चलता है कुछ समय, वहाँ पर जो बड़ी मूव है इसको एब्जॉर्ब करता है एंड फिर नेक्स्ट राउंड आता है। फिलहाल के लिए 719 720 एक अच्छा सपोर्ट है, यहीं से स्टॉक ने एक बाउंस दिया है हाल ही में, तो फिलहाल के लिए सपोर्ट हो सकता है यहाँ पर। एंड डेली चार्ट पर अगर हम देखें तो मेजर सपोर्ट आप देख सकते हैं, हमने पिछली बार भी बात की थी लगभग 660 के आसपास है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टॉक में गिरावट आई, पर यहाँ पर हमेशा हमें कई दिनों तक हायर लेवल्स देखने को मिल रहे थे, ऊपर की तरफ क्लोजिंग हो रही थी, नीचे के लोज ऊपर बढ़ रहे थे, तो यानी जो भी गिरावट हो रही थी वहाँ पे इन्वेस्टर्स बैठे थे लैप अप करने के लिए, जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बाइंग हुई इस रेंज में 650, 660 के आसपास, 670 के आसपास ये जो रेंज है यहाँ पर बाइंग हुई है, ऐसा ही कुछ हमें यहाँ भी देखने को मिला था एंड नेक्स्ट राउंड यहाँ देखने को मिला है। तो हाल ही में स्टॉक 21 EMA का सपोर्ट ले रहा है, जो आप देखिए अब 737 पर आ चुका है। पहले भी हमने डिस्कस किया है, स्टॉक जब 21 EMA से काफ़ी ऊपर चला जाता है, यानी ओवर बॉट जोन में आ चुका है। RSI भी आप देख सकते हैं, यहाँ भी आप देखिए स्टॉक था लगभग 588 पर एंड 21 डे EMA था 432 पर, RSI reading लगभग 90 पहुंच चुकी थी, यानी हाईली ओवरबॉट। फिर क्या हुआ, स्टॉक ने कूल ऑफ किया, RSI reading भी नीचे आई और वहां से अगेन बाउंस। फिर थर्ड टाइम में आप देख सकते हैं स्टॉक ने कंसोलिडेशन किया, 21 EMA आ चुकी थी लगभग 630 पर, स्टॉक था 650 पर, तो नेक्स्ट राउंड जारी हुआ तेजी का, जहां पर आप देखिए RSI breakout देखने को मिला है। तो इसलिए आपको स्ट्रेच होता दिखा इतना मूव, पर फिलहाल एक तरीके का बड़ी गिरावट आती दिखी है, तो हो सकता है स्टॉक कुछ समय साइडवेज चले, एब्जॉर्ब करे इस तेजी को एंड फिर नेक्स्ट राउंड। तो फिलहाल तो सपोर्ट की हमने बात कर ली 720 के आसपास एंड 21 EMA अगर ब्रेक होता है एंड ये लेवल ब्रेक होता है तो आप देख सकते हैं फिर वो लेवल आ सकता है जिसकी हम बात कर रहे हैं, और नीचे का 660 670 एंड यहाँ पर मार्केट पर काफ़ी डिपेंड होगा। 50 EMA में भी अगर आप देखें तो लगभग इस लेवल के आसपास पहुंच जाएगी, तब फिलहाल 650 पर दिखाई दे रही है, तो धीरे धीरे इस रेंज तक पहुंच जाएगी 680 670 तक। तो इसलिए 21 EMA and हाल ही का बॉटम एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है स्टॉक के लिए। अगर ब्रेक नहीं हुआ तो स्टॉक एक रेंज में दोबारा ऊपर की तरफ एक बार रीटेस्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पर हायर लेवल्स पर बाई मत करिए। बाई का टाइम तब था जब हम पहले डिस्कस करते थे स्टॉक को 500 पर 600 के आसपास पर डिस्कस करते थे, पर अभी काफ़ी ऊपर दिखाई दे रहा है तो आपका रिस्क मार्जिन बढ़ जाता है। तो अगर आपकी हैवी पॉकेट है, आप हाई रिस्क ले सकते हैं, या फिर स्टॉक में आपको ज़्यादा ऑप्टिमिज्म है तब आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो ये एनालिसिस उम्मीद है कि आपको हेल्प करेगा कि आगे कैसे डिसीजन लेना है। तो ये थी दोस्तों Happiest Minds से related latest news and analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।